एकीम निसुम राक्षस को मारने के पस्चात मादुरगा ने अपनी तलबार एक जगव फिक दिती जिसके कारण एक असी नामक नदी का निर्मान हुआ था इसलिए इस घाट का नाम असी घाट परा तो बॉली बुड की बहुत सी फेमस मुवी इसी घाट पर सूट हुई है जैसे रांजना मुवी की ज़्यादा तरकी जो सीन है वो इसी घाट पर सूट की गई है हर हर महादेव दोस्तों तो स्वागत है आपका बनारस के तीसरे ब्लॉग में तो आज हम लोग देखने वाले हैं असी घाट दोस्तों बनारस की जो असी घाट है वो काफी प्रसिद्ध है तो इसी घाट को देखने के लिए हम बनारस की इन खुबसूरत सरकों के बीच से निकले असी घाट के लिए फिर रास्ते में मुझे पता चला कि बनारस की इस जगह की जो पान है वो काफी प्रसिद्ध है वैसे भी दोस्तों बनारसी पान पुरे भारत में प्रसिद्ध है तो इसी पान को खाकर हम लोग निकले असी घाट के लिए और दोस्तो सामने में बोड को पढ़ने के पस्चात मुझे पता लगा कि यहां से असी घाट की दूरी 100 मीचर है तो दोस्तों हम लोग निकल गए थे असी घाट के लिए और चलते चलते मुझे एक चीज का एहसास हुआ कि जो मैं बच्पन में सुना करता था कि बनारस की गलियां काफी खूबसूरत होती है वाकई में वो बहुत जादा खूबसूरत है और इसी बीच में हमें असी घाट के कि हम पहुँचे इस खूबसूरत असी घाट पे और वाकई में दोस्तों मैं इस असी घाट के सुन्दरता और भबिता को देखकर हैरान था और दोस्तों हमने ये समय इस लिए चूज की थी क्योंकि इस समय इस घाट पे जादा भीर में होती तो आसान होता है चीजों को कव भूती हुई दोस्तों उसके पस्चात अब बारी थी असी घाट के उस तरफ जाने की जहांपे कि मैं आपको असी घाट से रिलेटेट बहुत सी कहानियों को बताऊंगा तो दोस्तों अभी मैं आ गया था इस तरफ और ये सामने में है वो असी घाट की मंदिर और ये है वो दोस्तों दूसरी कहानी है कि इंब निसुम राक्षस को मारने के पस्चात मादुरगा ने अपनी तलवार एक जगा फेक दी थी जिसके कारण एक असी नमक नदी का निर्मान हुआ था इसलिए इस घाट का नाम असी घाट परा दोस्तों बॉली बुड की बहुत सी फेमस मुवी इसी घाट पे सूट हुई है जैसे रांजना मुवी की जादा तर की जो सीन है वो इसी घाट पे सूट की गई है और सनी देवल सर की जो एक मुवी थी मौला असी वो भी इसी घाट पे सूट हुई है दोस्तों बेहद ही आओ तो आप इस घाट पे जरूर आओ मिलते हैं आपसे नेक्स्ट ब्लाग में तब तक के लिए हरर महादेव